सरकारी कर्मचारियों की हवाई यात्रा को लेकर वित्त मंत्रालय ने जारी किया महत्वपूर्ण और ताज़ा आदेश। 27 अक्टूबर 2021 को वित्त मंत्रालय ministry of finance department of expenditure के द्वारा केंद्र सरकार के सभी मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स को महत्वपूर्ण ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया है। आदेश में आगे कहा गया है कि सरकारी कर्मचारियों के द्वारा LTC और ऑफिशियल पर्पज़ के दौरान की जाने वाली हवाई यात्रा फिलहाल Air India और air india express के द्वारा की जाती है और उसमें जो पैसेज का खर्चा है वो सरकार के द्वारा वहन किया जाता है। लेकिन मौजूदा समय में Air India और air india express का निजीकरण किया जा रहा है और इस निजीकरण की वजह से Air India और air india express ने कर्मचारियों को क्रेडिट फैसिलिटी देना बंद कर दिया है, जिसकी वजह से सरकारी कर्मचारियों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और कुछ सरकारी कर्मचारी अपना टिकट भी बुक नहीं करवा पा रहे हैं। तो इसी की वजह से अब यहाँ पर ये कहा गया है कि सभी मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट्स को ये निर्देश दिए जाते हैं कि Air India के जो भी ड्यूज हैं सभी को तुरंत प्रभाव से क्लियर किया जाए और इसके अलावा जो भी Air India से टिकट खरीदने हैं उन्हें कैश में ही खरीदा जाए, यानी कि अब कर्मचारियों को Air India और air india express के द्वारा क्रेडिट फैसिलिटी नहीं दी जाएगी और सरकारी कर्मचारियों को यदि LTC के दौरान जर्नी करनी है और या फिर ऑफिशियल पर्पज़ के लिए जर्नी करनी है, उन्हें सारा पैसा कैश में ही देना होगा, यानी कि क्रेडिट फैसिलिटी नहीं मिलेगी। आप पैसा दोगे तभी जाकर आपको Air India का टिकट अब दिया जाएगा। तो ये एक बेहद महत्वपूर्ण आदेश जारी किया गया है सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट से संबंध रखते हों। केंद्र सरकार के इस कदम के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।